हेलो दोस्तों तो देखिए यह सजाना का फूल है तो आज हम इसको इसका कचड़ी बना के आप लग को बताने वाली हैं कि इसमें हम क्या-क्या डालेंगे तो चलिए देखिए इसे हम अच्छी तरीके से साफ कर लिए हैं धो लिए हैं इसे साफ पानी से तो देखिए इसमें हम बेशन लिए हैं और इसमें दो चमत भर हम सुझी लेंगे जिससे पकोड़ी क्या होगा मेरा कुरकूरा हो जाएगा देखिए यह बेशन असुझी लिए हैं फुल के साथ और यहां देखिए यह पीसा हुआ लासुन है नमक है हल्दी पौडर है लाल मिर्च है यह कूटा हुआ गोलकी है दस दना गोलकी का है और यह एक बड़ा हरा मिर्च है आप सिर्फ हरा मिर्च भी दे सकते हैं हरा तो आप लाल मिर्च भी दे सकते अब सारे को हम इसमें मिक्स कर देंगे और इसे हम मिलाएंगे देखिए इस तरीके से सारे को हम डाल देंगे इसमें पानी देने की जरूरत नहीं है देख लेंगे आप कि पानी इसमें पड़ेगा या नहीं है तो चलिए इसे हम मिक्स करते है थोड़ा बहुत पानी देना पड़े तो आप उसमें एड़ कर सकते देखिए इस तरीके से हम सारे चीज को मिक्स कर लिए हैं अब इसे हम तेल में छानेंगे देखिए तो देखिए मेरे तेल गर्म हो चुका है इसे हम गर्म कर लिए हैं तो अब इसमें हम कचड़ी को अब जिस सेप में इससे बनाना चाहें अब बनाएंगे देखिए तमाई इसे थोड़ा हलका चौला करके डालूंगी जैस का फ्लेम ज्यादा नहीं करेंगे दिने आज पेसे हम पकाएंगे सारे को में इस तरीके से डाल दें कड़ाही में अब इसे हम प्लाट देंगे दूसरी तरफ लिए अच्छी तरीके से पक जाए देखिए अभी कलर और आएगा तो देखिए इस तरीके से मेरा कुल्कुडा पकोडा बनके तयार हो गया है सजाना का फूलगा अभी से हम सॉस के साथ कैचप के साथ सर्व करेंगे देखिए यह अंदर से अच्छी तरीके से सीज़िया है आज के लिए बस इतना ही वीडियो देखने के लिए थाइंक्यू अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक किजिए स्वस्क्राइब कीजिए और कमेंट्स कीजिए कि आप ट्राय कियें की नहीं और मेरा पकोड़ा आप लोग को कैसा लगा क्यों